जिलाप्रशासन ने घरोणा के बस्तारा टोल प्लाजा पर तनावपूर माहोल को देखते हुए धर्ना देने वे लंगर लगाने की अनुमती प्रदान कर दी है आपको बता दे कि जिलाप्रशासन द्वारा कुछ शर्तों के साथ किसानों को लंगर लगाने एवं धर्ना देने की अनुमती दी गई है वही किसान नेताओं ने कहा कि पहले दूसरे सान पर लंगर के लिए टेंट लगा दिये थे परन्तु अप्रशासन द्वारा दूसरी साइड में लंगर लगाने की अजाज़त दे दी है उन्होंने कहा कि किसान शांती प्रिया तरीके से धर्ना प्रदर्शन कर रहे है एवं गुरू का लंगर लगाया जा रहा है उन्होंने कहा कि किसान आंदोलन जारी रहेगा किसान नेताव ने ये भी कहा कि पूरे हरियाना के टॉल प्लाजा पर धरने शुरू हो गए है इसलिए घरोंडा टॉल प्लाजा पर भी इजाज़त दी गई है जिसके बाद प्रिशासन द्वारा लंगर लगाने की इजाज़त प्रदान कर दी गई है जिला प्रिशासन के अनुवधी के बाद ही यहां पर लंगर सेवा प्रारंब कर दी है उन्होंने कहा कि पहले की तरह ही किसान आंदोलन जारी रहेगा यहां हम आपको बता दे कि किसान आंदोलन के चलते हुए घटना करम के बाद जिलल प्रशासन दुआरा घरोंडा टोल प्लाजा पर भारी पुलिस बलते नात कर दिया गया था एवं आंदोलन कारी किसानों को यहां से हटाने की अपील कर दी गई थी जिसके बाद किसानों ने यहां से लंगर सेवा एमधरना हटा दिया था परन्तु बाद चीत के बाद प्रशासन की अनुमती के अनुसार ही यहां पर दोबारा से लंगर सेवा शुरू कर दी गई है वहां पर हमने मैट मिचा दिये थे और लंगर सिकाने के लिए जगा चीए थी चंता बहुत जादी थी यहां भी बीड़ो या थी तो अब यहां पर आके दर्णा चालू करती है सारा जो सुबह का आज ही है सारा कभी सोट चर्रादा उसका खतम हो गया है सुबह वैसे ही तरीके से दर्णा और लंगर सुबह यहां पर टेंट भी लगेंगे और स्टेज भी लगेगी जैसे पूरे रियाणा के तोलो के दर्णे है ना इस तोल के दर्णे को कोई उखाट सकता सबसे आज परिशाच्य नहीं कहा कि आज आप उसमें आदे ऐसे ही लेटेस कोबरे पाने के लिए बैल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवार आप जबी बैंक्वेट एंटर्प्राइब